स्वागत है आप सभी को Jai Mahakal goat farm YouTube channel पे। अभी हूँ मैं Sirohi गोट दिखाऊँगा आपको, जो बकरी है, फीमेल है, अजमेरा और Sirohi दोनों मिक्स हैं। जो दो साल की उम्र की बकरी आई हैं, दो बच्चे देने वाली, सेकंड बार वाली सभी बकरी आई हैं, जो आपको दिखाऊँगा अभी है। कोई भी भाई मेरा पहले बता देता हूँ आपको, कोई नया हो मेरे वीडियो पे तो सबका है वो लाइक करना ना भूलें। तरीका आपको बता देता हूँ, नीचे दिए गए लाल रंग का बटन है, वहाँ जाके क्लिक कर दे, बाजू में बेल आइकन है, बेल आइकन दबा दे। कभी भी वीडियो आइंदा पोस्ट होने के बाद नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। हेलो दोस्तों, अब मैं आपको Sirohi बकरों की और बकरियों की जानकारी दे देता हूँ। ये देख रहे हो आप, ये बकरियों में बिल्डर हैं, जो अभी आठ महीने का बच्चा है ये। अभी तो अदंत बच्चा है ये, आठ महीने का आपके सामने ए वन क्वालिटी दिख रही है, बिल्कुल स्पोर्टेड में है। इसका वज़न रहेगा आपके समथिंग थर्टी फाइव के समथिंग रहेगा, पैंतीस के जी का बकरा है ये, जब तो बकरियों में है। और ये देख रहे हो आप बकरी, ये ये अजमेरा है, ये दो से ढाई लीटर दूध देती है ये बकरी। और ये रही Sirohi बकरी, ये अभी ब्याएगी, फर्स्ट बार ब्याएगी ये बकरी। ये देसी नीम की खाने आई, देसी नीम होती है अपने जो उसके फली होती है, जो फली खाने आई देसी नीम की। ये सभी बकरियाँ ए वन क्वालिटी में है। किसी भाई को चाहिए तो नीचे दिए गई स्क्रीन पे नंबर है, वो कर ले हुए। ये आपके सामने देख रहे हैं, ये ये सीज़न उंदाड़ा का टाइम रहता है, तो इसके टाइम ये देसी बुल की नीम की पपड़ी खाने आती है ये बकरियाँ, जो आप देख रहे हो भाई लोगों। और ये भी अजमेरा में है अभी। ये Sirohi, ये भी दो से दो से ढाई लीटर देती है। सभी बकरियाँ दो से ढाई लीटर दूध देने वाली है ये। आप देख रहे हो एवन क्वालिटी आपके सामने। कोई भी भाई को चाहिए तो दिए गए स्क्रीन पे कांटेक्ट कर ले लोकेश भाई को। और इनका एड्रेस मैं बता देता हूँ। इनका Ajmer से Ajmer से पाँच छः किलोमीटर दूरी है। विलेज इनका गांव है माकड़वाली, जो पुष्कर बाईपास रोड पे है इनका फार्म। और किसी भाई को कोई नहीं आना चाहता तो Ajmer से आके कांटेक्ट कर सकता है। रेलवे स्टेशन के सामने घंटाघर है, वहाँ से दो नंबर टेंपू लगता है विलेज माकड़वाली के लिए। कोई भी भाई आया तो लोकेश भाई को कांटेक्ट कर ले Ajmer से। उनका फार्म पाँच से छः किलोमीटर दूरी पे ही है। हेलो भाई लोगों, मैं आपको Sirohi बकरियाँ पूरी दिखा देता हूँ। ये बीस पच्चीस लंग हैं सभी जानवर, और nice quality में सभी जानवर हैं ये, बिल्कुल एवन क्वालिटी है। आपके सामने प्योर जानवर दिख रहे हैं बिल्कुल Sirohi के।
और इनकी रेट रहेगी टू अठासी से टू फिफ्टी के बीच में है सभी की रेट। और ये किसी को मुक्कड़ चाहिए तो मुक्कड़ भी दे सकते हैं और किल तोल पे भी दे सकते हैं, दोनों ही हिसाब से दे सकते हैं। कोई भी भाई मेरा वीडियो पर नया हो तो लाइक करना ना भूलें और वीडियो कैसा लगा वो बतावें नीचे कमेंट में देखें। और अगली वीडियो में और आपको मैं Sirohi गोट्स की दिखाऊंगा, क्योंकि Sirohi गोट्स ही अच्छी रहती है, ऑल इंडिया में सूट होती है ये, ऑल इंडिया के लिए बढ़िया रहती है ये बकरी, सूट हो जाती है जल्दी। और इनके बच्चे भी सूट हो जाते हैं। ये दो बच्चे देने वाली सभी बकरी है, दो दो बच्चे देने वाली। हेलो दोस्तों, वीडियो कैसा लगा वो मेरे को कमेंट करके नीचे बतावें और मेरा वीडियो लाइक करना और शेयर करना ना भूलें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।